हेलो दोस्तो, फ्री ओनलाइन टीचिंग मन में आप सभी का स्वागत है तो आज हम इस वीडियो में NCIT गड़ित कक्छा नौवी अध्याय दू बहुपत प्रश्णा वाली दो दो समलो चार का प्रश्ण क्रमांग तीन सौल्ब करेंगे तो यहाँ पर प्रश्ण की मांग तीन है कि के का मांग गयात कीजिए जबकि निमलिकित स्थितियों में से प्रते किस्थिती में X-1 PX का एक गुरंखन है तो यहाँ पर हमें इन चारों क्वेश्ण में के का मांग गयात करना है और यहाँ पर आपको questions में क्या दिया गया है कि प्रते किस्तिती में जो x-1 है यहाँ पर आपको 4 questions दिये गए हैं प्रते किस्तिती में x-1 क्या px का एक गुरंखन है इसका मलब क्या है कि इस बहुपत का भी x-1 गुरंखन है और इस बहुपत का भी x-1 गुरंखन है इन 4 है जो तो जो बहुपत का अंसर होगा वो जीरो होगा इस बहुपत का अंसर भी जीरो होगा इस बहुपत का अंसर भी जीरो होगा यहां पर चारो बहुपत के लिए जो आंसर होगा वो जीरो होगा जैसे यदि हम यहां से गोड़न खंड लें गोड़न खंड यहां पर क्या है x-1 तो इसके बराबर हम 0 लेंगों जो मानस का एक है इस तरह पाएगा तो प्लस का एक हो जाएगा और यदि हम x के मान को इस बहुपत में रखें तो इस बहुपत का अंसर भी 0 आएगा इस बहुपत का answer भी 0 आएगा इस प्रकार से तीसरे बहुपत का भी answer और चौती बहुपत का answer भी 0 आएगा तो यहाँ पर हमें questions में के का मान ग्यात करना है तो आई हम फाहले questions को सबसे पहले solve करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम ने जो भी question में दिया गया है लिखेंगे यहाँ पर हम हल दिया है जो भी questions में दिया गए हैं पर PX दिया गए है सब से पहले PX बराबर X बर्ग प्लस X प्लस K और यहाँ पर questions में दिया गया है कि जो X-1 है PX का एक गुड़न खंड है तो यहाँ पर हम लिखेंगे जो X-1 गुड़न खंड है इसके बराबर हम 0 रखेंगे तो यहाँ पर हम X-1 बराबर 0 और यहाँ से हम X का बाण निकालेंगे तो जो माण wrapper का एक है इस तरह पाएगा तो पिलस का एक हो जाएगा अब इस X के माण को हम इस बहुपत PX में रखेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे x बराबर एक बहुपद px में रखने पर तो यहाँ पर आपको इस बहुपद में x की जिगा x कमान यहाँ पर एक रखना है तो यहाँ आपको दियान लखना है कि यहाँ पर दो पक्च होते हैं यह होता है पाया पक्च होता है तो जब भी आपको K कमान ग्याद करना हो आपको ध्यान लखना है कि जब भी K कमान ग्याद करना हो तो आपको इस पक्ष में रखकर इस पक्ष में यहाँ पर X कमान लखना है आपको द्यान रखना है तो यहां पर हम यहां से start करना शुरू करेंगे यहां से हम meal लखेंगे यहां पर x की जोगा peng follow क्या रखेंगे एक रखेंगे यहां पर बरग है बर्ग जांके तना लगाएंगे Virgin आए धान् 01 की जोगा एक्स का मान यहां पर क्या रखेंगे एक और यहां पर प्लस के जांगे ता और यहां पर कॉशन्स में लिया गया है कि जो एक्स माने से एक है पी एक्स का एक गुड़नखन है तो जब भी गुड़नखन होता है तो यहां पर पी एक्स का अंसर क्या आता है जीरो आता है तो हम यहाँ पर के भी जाकिता लेखेंगे बराबर जीरो भी जाकिता और यहाँ पर प्लस एक और प्लस एक कितने हो जाएंगे प्लस दो हो जाएंगे और प्लस के जाकिता और बराबर में जीरो को भी हम जाकिता लेखेंगे इसके बाद यहाँ पर हमें के कमान ग्यात का ना है तो के का मान मानस 2 होगा तो इस परकार से आप इन 4 questions को solve कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है जो भी questions में दिया गया है इसको लखना है फिर इसके बाद आपको गणखन के बराबर 0 लेना है और यहां से X का मान निकालना है और इस X के मान को यहाँ पर इस बहुपत PX में रखना है आपको इस बाले पक्च में नहीं रखना है आपको इस तरफ रखना है और इसके बराबरा आपको 0 रखते जाना है तो यहाँ पर के का मान क्या होगा मानस 2 होगा इसके बाद यहाँ पर हम दूसरे questions को solve करेंगे तो सबसे पहले question में जो भी बहुपत PX दिया गया है उस बहुपत PX को लिखेंगे और यहाँ पर questions में गुड़न खंड भी दिया गया है कि जो X-1 है इस PX का एक गुड़न खंड है यहाँ पर हम लिखेंगे का गुड़न खंड X-1 है तो यहाँ पर आपको दिया लखना है कि परतिक बहुपत के लिए यहाँ पर गुड़न खंड किया दिया गया है questions में X-1 अब इसके बाद हम प्या करेंगे जो गुड़न खंड है इसके बराबर हम 0 रखेंगे तो यहाँ पर हम लेखेंगे इसलिए X-1 बराबर 0 और यहाँ से हम X कमान निकालेंगे तो जो मानस का एक इस तरह पाएगा तो प्लस का एक हो जाएगा अब इस X कमान को यहाँ पर हम इस बहुपत PX में रखेंगे लेकिन हम लखना कि जब भी K कमान ग्यात का ना होता है तो हम इस बाल पक्ष में न रखकर X कमान इस बाल पक्ष में रखते हैं तो यहाँ पर हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे रखना X कमान तो यहाँ पर दो जाएगी ता लेखेंगे X की जगाए X कमान यहाँ पर एक रखेंगे और यहाँ पर बर्ग लगा है बर्ग को जागेता लगाएंगे प्लस चिन जागेता यहाँ पर के भी जागेता X की जगाए X कमान यहाँ पर एक रखेंगे और यहाँ पर प्लस अंडरूट 2 को हम जागेता लेखेंगे और यहाँ पर हम क्या बराबर में क्या लेंगे 0 कि यहाँ पर questions में दिया गया है कि जो X माने सेख है PX का गोड़न खंड है तो गोड़न खंड कब होता है जब भावपत का अंसर क्या आता है 0 आता है तो हम इसकी बराबर क्या लेंगे 0 अब इसके बाद इसको हम आंगी स्वाल्प करेंगे तो यहाँ पर दो जांके था एक के उपर कितने भी घात होती हो उसका अंसर हमेशा क्या होता है एक ही होता है चाहत तेन की घात हो चार की घात हो उसका मान कितना होता है एक ही होता है और यहां पर के का गुणा एक से होगा तो यहां पर के ही आएगा के कम के प्लस अंडरूट दो जांके ता लेकिंगे बराबर जीरो भी जांके ता दो का गुणा एक में होगा तो यहां पर कितनी आजाएंगे दो एक कम दो प्लस के जांके ता और यहां पर प्लस अंडरूट दो भी जांगे तह बराबर जीरो अब यहां से हम के कामान निकालेंगे तो के को हम इस पक्ष में ही रहने देंगे और यहां पर प्लस दो और प्लस अंडरूट दो को इस तरह हम पक्ष अंतर करेंगे तो यहां पर सबसे पहले यहां पर हम under root 2 को करेंगे तो मानस under root 2 और यहाँ पर इस तरह पाएंगे तो मानस के 2 हो जाएंगे तो आपका के कमान यही हो जाएगा या फिर यहाँ से हम मानस चिन कॉमन ले सकते हैं तो जैसे हम मानस चिन कॉमन लेंगे मानस अंडरूट 2 प्लस 2 तो आता हम लख सकते हैं आता है के का मान मानस अंडरूट 2 प्लस 2 होगा तो इस प्रकार से आपके दूसरे questions का answer हो जाएगा इसी प्रकार से यहाँ पर हम तीसरे और चौस्वाथे questions को स्वल्व करेंगे इसके बाद यहाँ पर हम तीसरे questions को solve करेंगे तो सबसे पहले questions में जो भी बहुपद दिया गया है PX की बराबर तो हमने इसको लिखा KX बार्ग मानस under root 2X plus 1 और यहाँ पर questions में दिया गया है कि जो X मानस 1 है PX का एक क्या है गुड़न खंड यहाँ पर हम लिखेंगे का गुड़न खंड X मानस 1 है प्रतिक जो भहुपद है उसके लिए X मानस 1 क्या है गुड़न खंड है अब इसके बाद हम क्या करेंगे जो भी गुड़न खंड दिया गया है x-1 इसकी बराबर हम 0 रखेंगे और यहां से हम x कमान निकालेंगे तो जो मानस का एक है इस तरह पाएगा तो प्लस का एक हो जाएगा अब इस x कमान को यहां पर हम इस बहुपद px में रखेंगे इस बाले पक्च में आपको नहीं रखना आपको किवल इस बाले पक्च में रखना है तो यहां पर हम लिखेंगे x बराबर एक बहुपद px में रखने पर तो हम x की जगा x कमान यहां पर एक रखेंगे तो यहां पर इसको हमें इसके पर देंगे इस बाले पक्ष में यहां पर हम रखेंगे तो k जांके था, x की जिंगा x का मानिया पर हम एक रखेंगे बर्ग जांके था लगाएंगे मानिस चिन्न जांके था, under root 2 भी जांके था लखेंगे x की जिंगा x का मानिया पर हम एक रखेंगे और यहाँ पर प्लैसिक जांकिता और यहाँ पर questions में दिया गया है कि जो X मानेस एक है PX का एक गुणन खड़न है तो जब भी गुणन खड़न होता है तो उसका मान हमिसा क्या होता है जीरो होता है तो इसके बराबर हम क्या रखेंगे जीरो रखेंगे अब इसके बाद इसको हम आगे स्वाल्प करेंगे तो यहाँ पर के जांकिता एक कवर कितना होगा एक ही होगा एक पर कितने की भी गात हो उसका मान हमिसा क्या होता है मानेस जीरो जांकिता अंडरूट टू का गुणन एक से होगा under root 2 वो प्लासिक जांके था बराबर 0 जांके था लिखा अब केका कुणा एक से हुगा तो यहाँ पर केक हम केई आ जाएगा यहाँ पर मानस under root 2 जांके था और यहाँ पर प्लास एक भी जांके था बराबर 0 अब इसकी बाद यहां से हम के कमान निकालेंगे तो इन सभी संख्यां को हम इस तरह पलाएंगे पक्षांतर करेंगे तो कि बराबर क्या हो जाएगा जो अंडरूट टू मानस का है इस तरह पाएगा तो प्लस का अंडरूट टू हो जाएगा और यहां पर प्लस का एक इस तर इसी परकार से यहां पर हम चोथे questions को solve करेंगे तो सबसे पहले जो भी questions में बहुपत दिया गया है तो यहां पर हमने लेखा कि दिया है PX बनावर KX बार के मानस 3X प्लस की और यहां पर questions में दिया गया है कि जो PX से X मानस 1 का गुणन खंड है तो यहां पर हम क्या करेंगे जो भी कुणन खंड है इसकी बराबर हम 0 रखेंगे एकस मानस 1 बराबर 0 और यहां से हमें X का मानने का लेंगे तो जो मानस का एक है इस तरह पाएगा तो प्लस का एक होगा अब इसे X का मानने को हम इस बहुपत PX में रखेंगे इस बाली पक्ष में रखना है आपको इस बाली पक्ष में नहीं रखना है तो यहाँ पर हम लिखेंगे x बराबर एक बहुपद px में रखने पर x की जगा एक्स का मानिहाँ पर हम इस बहुपद में एक रखेंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ से रखना इस्टार्ट करना तो की जांके ता X की जगाए X का मानिहाँ पर हमें एक रखेंगे और यहाँ पर बर्ग जांके ता मानिस चिन भी जांके ता और यहाँ पर तीन भी जांके ता लेखेंगे X की जगाए X का मानिहाँ पर एक रखेंगे plus k जागने से लेखेंगे वर बराबर हम क्या लेंगे 0 लेंगे क्योंकि क्वेस्टन में दिया गया है जो एकस मानस बान है p.x का एक गुरण खण है tutो जब भी गुरण खण होता है तो उसका यांसर क्या होता है 0 होता है यहाँ पर बराबर में 0 जांके तन लेखेंगे अब यहाँ से हम के का गुणा एक में करेंगे के कम के हो जाएगा और यहाँ पर मानेश जांके तन यहाँ पर 3 भी जांके तन लेखेंगे प्लस की जांके तन बराबर में 0 जांके तन लेखेंगे अब इसके बाद इसको हम आँगे स्वाल्व करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक के और एक के यहाँ पर एक लखा नहीं जाता है लेकिन माना जाता है आई इसको हम थोड़ा सा रफ में समझ लेते हैं जैसे आप पर questions में दिया गया है के और प्लस के तो यहाँ पर इसको हम पढ़ती तो के हैं लेकिन यहाँ पर माना जाता है एक लेकिन लेका नहीं जाता है एक के और एक के इसको हम जोड़ेंगे तो के को हम जांकी तान लेखेंगे और यहाँ पर एक और एक कितने हो जाएंगे 2 हो जाएंगे तो 1 के और 1 के कितने हो जाएंगे 2 के तो यहाँ पर हम लेखेंगे 1 के और 1 के कितने हो जाएंगे 2 के मानस 3 को हम जांके तरह लेखेंगे बराबर में 0 को भी जांके तरह रखेंगे अब यहाँ से हम के का मान निकालेंगे तो सबसे पहले 2K को हम जागेता लखेंगे मानस 3 का पक्छान तरह हम इस तरह आप करेंगे तो प्लस के 3 हो जाएंगे अब जो गुणा की संग क्या होती है वो कहां आ जाती है बटी में आ जाती है तो K बराबर क्या हो जाएगा तीन के बाटे यहाँ पर क्या आजाएंगे दो आजाएंगे तो के का मान यहाँ पर कितना होगा तीन बाटे दो होगा तो आता है हम लेख सकते हैं कि जो के का मान होगा तीन बाटे दो होगा आता है के का मान तीन बाटे दो होगा तो इस प्रकार से आपको प्रश्न के मांग 3 के चारों कोशन्स को अच्छे से तैयार कर लेना है यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए दोस्तों के साथ सेर कीजिए और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब कीजिए धन्यवाद